इस वीडियो में हम जिस ड्रग का रिव्यू करने वाले हैं उसका नाम है Trimox. Trimox दरअसल बहुत ही फेमस ब्रांड है। उसके साथ जो आप 625 देख रहे हैं वो उसकी डोज़ है। अब ये डोज़ 500 mg में भी अवेलेबल है, 625 में भी अवेलेबल है और 875 mg में भी अवेलेबल है। टैबलेट्स के अलावा आपको कैप्सूल भी मिल जाती हैं और ओरल सॉल्यूशंस भी मिल जाते हैं। दरअसल इसके अंदर जो ड्रग है उसका नाम है amoxicillin. Amoxicillin एक एंटीबायोटिक है और जितने भी बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं उनके लिए बहुत मुफीद है, जैसे कि ear nose throat infection. अब कान में, नाक में या अगर गले में कोई इन्फेक्शन हो गया, खराश हो गई है, दर्द महसूस कर रहे हैं, बुखार हो गया है, तो 500 mg की ड्रग ले सकते हैं दिन में दो बार, या 250 mg की ड्रग ले सकते हैं दिन में तीन बार। 10 से लेकर 14 दिनों तक ये लेना पड़ता है। सीवियर इन्फेक्शन हो गया है तो 875 mg की ड्रग दिन में दो बार या 500 mg की ड्रग दिन में तीन बार और 14 दिनों तक लेनी पड़ती हैं। ख़वातीन में अक्सर जेनिटो urinary tract infection यानी UTI हो जाता है। अब अगर माइल्ड है 500 mg की ड्रग लेंगे दिन में दो बार, सीवियर है तो 875 mg की ड्रग लेंगे दिन में दो बार। इसके अलावा जिल्द के ऊपर अगर कोई इन्फेक्शन वगैरह हो गए हैं तो स्किन स्ट्रक्चर इन्फेक्शन के लिए भी 500 mg की ड्रग दिन में दो बार या फिर 250 mg की ड्रग दिन में तीन बार। सीवियर इन्फेक्शन में थोड़ा डोज बढ़ जाएगा, 875 mg की ड्रग दिन में दो बार या 500 mg की ड्रग दिन में तीन बार। अच्छा, अक्सर मर्दों को या ख़वातीन को पेट में ज़ख़म हो जाता है, उसको अल्सर कहते हैं। अल्सर की वजह है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया। उस बैक्टीरिया को मारने के लिए आप एक ग्राम तक की डोज लेते हैं दिन में दो बार चौदह दिनों के लिए, तो आपके पास डोज यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। ये तो बात हो गई इन्फेक्शन की। इस इन्फेक्शन के साथ साथ बताता चलूँ कि एमॉक्सिल के बहुत सारे एडवर्स इफेक्ट भी हैं। एलर्जी कॉज करता है, एनाफाइलैक्सिस हो जाता है, खून की कमी, लीवर पे थोड़ा बुरा असर पड़ता है, एएसटी और एएलटी के लेवल बढ़ सकते हैं। अक्सर लोगों को डायरिया हो जाता है एंटीबायोटिक से, सर चकराना, मतली होना, कोई स्किन के ऊपर खराश आ जाना, रैशेस पड़ जाना, ये वैसे ही एंटीबायोटिक्स या एमॉक्सिल वगैरह का एडवर्स इफेक्ट नॉर्मली होता है। इसके अलावा Pregnancy में कोई मसला नहीं है, वैसे आप एंटीबायोटिक इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन Pregnancy में कोई भी ड्रग यूज़ करने से पहले अपनी गायनाकोलॉजिस्ट से मशवरा करना लाजमी है। और अगर आपको एलर्जी है तो इस तरह के ड्रग्स का इस्तेमाल कतईन नहीं कीजिए। साथ ही कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।